नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel 2020 education में। गाइस, मैं हूं दुर्गा प्रसाद यादव। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे class 10th के फिफ्थ lesson के बारे में, जो कि प्रोज में है। इसका टाइटल है Tourch Bearers। इसमें दोस्तों दो पार्ट है। फर्स्ट पार्ट को हमने पढ़ लिया है और आज हम लोग पढ़ेंगे इसमें इसके सेकंड पार्ट को। सेकंड पार्ट में हमें देखिए क्या बताया गया कहानी में। बताया गया कि जब हम विद्यालय को छोड़ते हैं तब हम सभी के पास ज्ञान की एक मशाल होती है। ज्ञान की एक मशाल होती है अपने देश की सेवा करने तथा इस मशाल को हमेशा प्रकाशमय रखने के लिए हमें इसे दूसरों को देना होगा। यदि हम अपना ज्ञान नहीं बांट रहे हैं तो इसका तात्पर्य यह होता है कि हम मशाल को बुझा रहे हैं। और इस कहानी में गुरु नानक के बारे में बताया गया है दोस्तों। आइए अपनी कहानी को शुरू कर शुरू करते हैं और इस कहानी को आप लास्ट तक देखिए ताकि आपको समझ में आए। कहानी बहुत ही अच्छी है, बहुत इंटरेस्टिंग है। शुरू करते हैं। A story is told of Guru Nanak. यह कहानी गुरु नानक के बारे में बताई बताती है। In the course of his travel travels, वह अपनी यात्राओं के दौरान he came to a village, एक गांव में आए। देखिए गुरु नानक यात्रा पर निकले हुए थे। अपनी यात्रा के दौरान वह एक गांव में आए। A story is told of Guru Nanak. यह कहानी गुरु नानक के बारे में फेमस है, प्रसिद्ध है या उनकी बताती है। बिसाइड्स हिम, उनके साथ साथ his disciple, disciple का मतलब होता है शिष्य, मर्दाना उसका नाम था। उनके साथ उनका शिष्य मर्दाना भी था। Also come to the village, उस गांव में आया। उनके साथ उनका शिष्य मर्दाना भी उस गांव में आया हुआ था। They wanted to stay, stay means होता है ठहरना, stay there for the night, night means रात। वे लोग वहां रात भर के लिए रुकना चाहते थे, ठहरना चाहते थे। But the villagers were rude, rude and inhospitable and would not let them stay anywhere in the village. कह रहा कि बट द विलेजर्स, लेकिन गांव के निवासी, र्यूड का मतलब होता है ना असभ्य, बहुत ही असभ्य थे। इनहॉस्पिटेबल, इनहॉस्पिटेबल का मतलब होता है सत्कारहीन, मतलब वह लोग मेहमानों के सत्कार करने वाले वालों में से नहीं थे। तो कह रहा लेकिन उस गांव के लोग इतने असभ्य और इतने सत्कारहीन थे, and would not let them stay anywhere in the village, anywhere means कहीं भी, कि उन लोगों को वह गांव वाले उस गांव में कहीं भी रुकने के लिए कोई स्थान नहीं दिए। So Guru Nanak and Mardana were forced to spend, spend means बिताना, spend in night, spend the night in the open, open means खुले में। और इसलिए गुरु नानक को और उनके शिष्य मर्दाना को पूरी रात खुले आसमान के नीचे बितानी पड़ी। As they turned away from the village, जब वे लोग गांव को छोड़कर जाने लगे, गुरु नानक सेड, गुरु नानक बोले, I pray that, मैं प्रार्थना करता हूं कि the people of this village, इस गांव के लोग may always stay in the in this village, हमेशा इसी गांव में इकट्ठा रहें।
Mardana was somewhat puzzled at this. Puzzled means उलझन। इस बात से मर्दाना को थोड़ा सा उलझन हुई। बट सेड नथिंग, लेकिन वह कुछ बोला नहीं। आगे हम द नेक्स्ट नाइट, अगली रात को, they came to another village. Another means दूसरे, विलेज मीन्स गाँव में। अगली रात को वे लोग दूसरे गाँव में आए। Where they met with a very different reception. Reception means आदर सम्मान। कह रहा कि वेयर दे, जहाँ पर, दे मेट, मेट मीन्स मिले, जहाँ पर उन्हें बहुत ही भिन्न प्रकार के स्वागत करने वाले लोग मिले, सम्मान करने वाले लोग मिले। द विलेजर्स वेलकम्ड देम, गाँव वालों ने उनका स्वागत किया। ट्रीटेड देम काइंडली, उनके साथ अच्छा व्यवहार किया। Found them a place to stay for the night and gave them food to eat, उन्हें ठहरने के लिए एक अच्छा सा स्थान दे दिया और खाने के लिए भोजन भी दिया। इन द मॉर्निंग, सुबह हुई, as Guru Nanak and Mardana were leaving, अब जैसा कि हमेशा की तरह मर्दाना और गुरु नानक उस गाँव को छोड़कर जाने लगे। द गुरु नानक सेड, गुरु नानक बोले, आई प्रे, मैं प्रार्थना करता हूँ, दैट कि the people of this village, इस गाँव के लोग, may not remain, remain in their village, एक ही गाँव में इकट्ठा ना रहें, but may be scattered throughout the country. Throughout means बिखर जाएँ, स्कैटर्ड मीन्स बिखरना, थ्रू आउट मीन्स पूरे, बल्कि यह लोग पूरे देश में, पूरे विश्व में बिखर जाएँ। देखिए गुरु नानक ने प्रार्थना किया, मैं प्रार्थना करता हूं कि इस गांव के लोग एक ही गांव में ना रहें, बल्कि पूरे देश में यह लोग फैल जाएं। But this was too much for Mardana, परंतु यह बात मर्दाना की समझ से बाहर थी। ही प्रोटेस्टेड, प्रोटेस्ट में होता है विरोध, उसने इस बात का विरोध किया। व्हाई, बोला क्यों। He said to the Guru, Guru Nanak से वह बोला, उनका जो शिष्य था मर्दाना, वह बोला गुरु जी ऐसा क्यों। Do you pray for good things for people, आपने उन लोगों के लिए अच्छी प्रार्थना की, who treat us badly, badly means बुरा, जिन लोगों ने हमारे साथ बुरा व्यवहार किया, जिन लोगों ने हमारे साथ बुरा व्यवहार किया, आपने उनके लिए अच्छी प्रार्थना की। And for misfortunes for, for those, और उन लोगों के लिए आपने अच्छी प्रार्थना नहीं की। मिसफॉर्चून दुर्भाग्य, बस दुर्भाग्य की प्रार्थना की। हु ट्रीट अस वेल, जिन लोगों ने हमारे साथ अच्छा व्यवहार किया। कह रहा है कि जिन लोगों ने हमारे साथ अच्छा व्यवहार किया आपने उनके लिए दुर्भाग्यपूर्ण प्रार्थना की, और जिन लोगों ने अच्छा व्यवहार नहीं किया उनके लिए अच्छी प्रार्थना की। You should have prayed for those inhospitable villagers to be scattered over the country. You should have prayed, आपको प्रार्थना करनी चाहिए उन असभ्य गाँव वालों के लिए, be scattered, ताकि वे लोग पूरे गांव, विश्व में, पूरे देश में बिखर जाएं, फैल जाएं। देखिए, and for this good people to remain comfortably where they are. कह रहा है कि और वे गांव के लोग जो अच्छे हैं, और वह लोग जो, वह लोग जो अच्छे हैं, वह लोग हमेशा कंफर्टेबली मीन्स आराम पूर्वक, आनंद पूर्वक, आनंद पूर्वक हमेशा अपने गांव में रहें, वेयर they are, जहां पर वे रहते हैं। कह रहा है नो रिप्लाइड गुरु नानक, गुरु नानक ने कोई उत्तर नहीं दिया। It is better for those, देखिए कह रहा है कि नो नहीं, रिप्लाइड गुरु नानक, गुरु नानक ने उत्तर दिया नहीं। It is better for those, यह उन लोगों के लिए अच्छा है, इनहॉस्पिटेबल, जो लोग असभ्य हैं, जो लोग सत्कारहीन हैं, एंड सेल्फिश, जो लोग स्वार्थी हैं, people to stay in one place. कह रहा है नहीं, यह असभ्य और स्वार्थी लोगों के लिए यही अच्छा होगा कि वह लोग एक ही स्थान पर रहें। Where they can do harm in one place only, one place means एक ही स्थान को, ओनली मीन्स केवल, और हार्म मीन्स हानि पहुंचाना, ताकि वह लोग केवल एक ही स्थान के लोगों को हानि पहुंचा सकें। If they went to an other places, यदि वे अन्य स्थानों पर जाएंगे, they would have all, they would have an evil, evil means होता है बुरा, इन्फ्लुएंस मीन्स प्रभाव, evil influence all through the country, यदि वे लोग अन्य स्थानों पर जाएंगे तो पूरे देश में अपने बुरे व्यवहार को फैलाएंगे। नाउ these good people, अब अच्छे लोग, विद, अब देखिए, अब वह अच्छे लोग जो जिन लोगों ने हमारे साथ अच्छा व्यवहार किया था, नाउ these good people, अब वे अच्छे लोग, these whom we put us last night, जिन लोग, जो लोग हमें अंतिम रात को मिले थे, are too good to be left in one place, वह लोग अपने अपने एक स्थान को छोड़ दें। They have something which is needed and everywhere, क्योंकि उनकी सभी जगहों पर आवश्यकता है। Their influence and their character will be of, will be of benefit to others. देखिए, दियर इन्फ्लुएंस उनके प्रभाव से, उनके प्रभाव की, एंड दियर कैरेक्टर और उनके चरित्र की, will be the benefit, benefit means क्या होता है, लाभ, फायदा, टू अदर्स, उनके व्यवहार से और उनके चरित्र से लोगों को फायदा होगा, लोगों को नुकसान नहीं होगा। वेयर इवर दे गो, जहां कहीं भी वे जाएंगे, hence they ought to be scattered, वह लोग पूरे देश में फैलेंगे, फैल जाएं, सो that ताकि they can take their light to others places, ताकि वह लोग अपने प्रकाश को, ज्ञान रूपी प्रकाश को अन्य जगहों पर फैला सकें।
इसके बाद फिर से हम लोग देख लेते हैं। They have something which is needed everywhere, क्योंकि सभी जगहों पर उनकी ही आवश्यकता है। Their influence and their character will be of benefit to others. देखिए, उनके प्रभाव से और उनके चरित्र से दूसरे लोगों को फायदा होगा। वेयर ईवर दे गो, वह जहां कहीं भी जाएंगे। Hence they ought to be scattered, वह लोग पूरे देश में फैल जाएं। सो that, ताकि they can they take their light to other places, ताकि वह लोग अपने ज्ञान रूपी प्रकाश को पूरे देश में सभी जगहों पर फैला सकें। आगे है दोस्तों,
Now we now we have to see to it, अब हमें यह देख, अब हमें यह ध्यान रखना है कि we grow into such citizens, अब हम ऐसे नागरिक बनने जा रहे हैं, हमें हम अब ऐसे नागरिक बने दैट कि people will want to light for our character and our influence everywhere. कह रहा है कि लोग हम देखिए, अब हमें ऐसा नागरिक बनना चाहिए कि हमारे चरित्र से और हमारे व्यवहार से लोग इतने प्रभावित हों कि हमें सभी जगहों पर, एवरीवेयर में सभी जगह, सभी जगहों पर देखना पसंद करें और सभी जगहों पर देखना चाहें। We do not wish to have the sort of character, हमें अपना चरित्र इतना तुच्छ नहीं बनाना चाहिए दैट कि will make people want us to stay in one place, कि लोग चाहें हम हमेशा एक ही स्थान पर, एक, एक ही जगह पर रहें। And not to mix with others, और दूसरे लोगों से मिक्स मीन्स मिलना, घुल मिल जाना, और दूसरे लोगों से घुल मिल ना पाएं। If we are to be good citizens, यदि हम अच्छा नागरिक बने, कह रहा है if we are to be good citizens, यदि हम अच्छे नागरिक बने, who will be
who will be able to serve their country, जो कि अपने देश की सेवा कर सके, जो कि अपने देश की सेवा करे। We must be carrying light with us, हमें अपने साथ प्रकाश को ले जाना चाहिए। वेयर इवर वी गो, हम जहां कहीं भी जाते हैं। यदि हम अच्छा नागरिक बनने, बनना चाहते हैं तो अपने देश में हम, हमें अपने देश की सेवा करनी चाहिए और हम जहां कहीं भी जाते हैं हमें अपने साथ प्रकाश को ले जाना चाहिए। एंड नॉट डार्कनेस, और अंधकार को नहीं। Our influence on others must be for good, हमारा प्रभाव दूसरों के लिए अच्छा होना चाहिए। एंड नॉट फॉर बैड, बुरा नहीं होना चाहिए। Our lives must be such that everywhere we go, हम अपने जीवन में जहां कहीं भी जाएं, एंड वेयर वी लिव, हम जहां कहीं भी रहते हैं, other people will be the better for our having been with them, हमसे दूसरे लोगों को हमेशा
लाभ होना चाहिए, नुकसान नहीं होना चाहिए, उन्हें हानि नहीं पहुंचनी चाहिए। कह रहा है कि हमें दूसरे लोगों दूसरे लोगों को तकलीफ़ नहीं पहुंचानी चाहिए। A good citizen is a centre of light. Centre means केंद्र होता है, सिटीजन मीन्स नागरिक। एक अच्छा नागरिक प्रकाश का केंद्र होता है। वेयर इवर ही लिव्स, वह जहाँ कहीं भी रहता है। And wherever he is doing, वह जो कुछ भी करता है। The greater the number of good citizen in a country, एक देश में अच्छे नागरिकों की संख्या तभी होती है। The more enlightened will the will the country be as a whole. कह रहा है कि the greater number of a good citizens in a country, एक देश में जितने अच्छे नागरिक होते हैं, जितने भी अच्छे नागरिक जितने ज़्यादा होंगे, the more enlightened will be will the country be as a whole, वह देश उतनी ही उन्नति करता चला जाएगा या वह देश उतना ही प्रकाशमय होगा, प्रकाशमय बनता हुआ चला जाएगा। आगे देखिए, कह रहा है ऑल ऑफ़ अस, हम सभी, और will be citizens और our country. कह रहा हम सभी लोग अपने देश के नागरिक बनने जा रहे हैं या नागरिक हैं। But we have to make up our minds where whether we are going to be good citizens और बैड सिटीजन्स। कह रहा है ऑल ऑफ़ अस, हम में से प्रत्येक लोग, और will be, या तो नागरिक हैं सिटीजन्स और our country, या तो अपने देश के नागरिक हम बनने वाले हैं। But we have to made make up our minds, हमें अपने मस्तिष्क में एक बात को अब बैठा लेना चाहिए, याद रखना चाहिए, वेदर कि यदि we are going to be good citizens और बैड सिटीजन्स। कह रहा है कि हम, हमें अपने मस्तिष्क में यह बात बैठा लेनी चाहिए कि हम अच्छे नागरिक बनने जा रहे हैं या बुरे नागरिक बनने जा रहे हैं। We have to decide, हमें यह निर्णय लेना होगा, whether we shall live such lives that our country will be the better for our lives and work. देखिए कह रहा है कि we have to decide, हमें यह निर्णय लेना चाहिए, we whether we shall live such lives that our country will be the better for our lives and work और the worse. कह रहा कि हमें अच्छा नागरिक बनना चाहिए या बुरा नागरिक बनना चाहिए। लिव, हम जो जहाँ पर रहते हैं लाइफ्स अपने जीवन में, that our country will be the better for our lives and work. हम अच्छे नागरिक, हम अच्छे नागरिक बने या बुरे। देखिए अगर हम बुरे नागरिक बनते हैं तो हमारे देश के कार्य में और उसकी महत्ता में कमी होती है, उसकी महत्ता घट जाती है।
और the ores. We have to try to imagine, हमें कल्पना करना चाहिए, what our country would be like if everyone lived and acted in just the same way as we do. कह रहा है हमें कल्पना करना चाहिए what our country, हमारा देश, वुड बी लाइक, हमारा देश, हमारा देखिए, इफ एवरीवन, यदि प्रत्येक लोग लिव्ड एंड एक्टेड, यहाँ पर सही से रहें और काम करें, in just the same way as we do, जैसा कि हम लोग करते हैं। तो कह रहा है ना कि यहाँ पर रहने वाला हर नागरिक सही व्यवहार करे और सही बनकर रहे तो देश की स्थिति सुधर जाएगी, देश की स्थिति में सुधार होगा। अगला पैरा देखिए दोस्तों, a chain is as strong as, strong means मजबूत, चैन मीन्स कड़ी, जंजीर। एक जंजीर उतनी ही मजबूत होती है as its weakest link, link means कड़ी, वीकेस्ट मीन्स कमजोर, उसकी एक कड़ी उतनी ही कमजोर होती है। एक जंजीर जितनी मजबूत होती है उसकी एक कड़ी उतनी ही कमजोर होती है। ईच वन ऑफ अस, हम में से प्रत्येक लोग, is a link in the chain that is our country, हम लोग अपने देश के जंजीर रूपी जंजीर की एक एक कड़ी हैं। हम लोग अपने देश के जंजीर की एक एक कड़ी हैं। हम लोग अपने इस जंजीर रूपी देश के एक एक कड़ी हैं। If we are weak and poor citizens, यदि हम कमजोर और गरीब नागरिक होंगे, then our country will suffer, तो हमारा देश भुगतेगा, मतलब क्या, हमारा देश कष्ट में होगा। Even though we may try to comfort ourselves with the false idea, false idea का मतलब होता है गलत विचार, सांत्वना। यदि हम अपने आप को गलत विचारों से आराम पहुंचाते हैं, मतलब गलत विचारों से सांत्वना देते हैं, दैट कि it does not make any difference, कोई भी कुछ, कुछ प्रभाव नहीं पड़ता है। What one person does in such a large country, कि इतने बड़े देश में एक आदमी अगर कुछ काम नहीं करता है तो कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। Where so many people live, जहां पर इतने सारे लोग रहते हैं। कह रहा है कि इस, यह देश है, इस देश में इतने ज्यादा लोग रहते हैं और उसमें अगर एक व्यक्ति काम नहीं करेगा तो कुछ असर नहीं पड़ने वाला है। But if one candle goes out, लेकिन अगर एक मोमबत्ती को बुझा दिया जाए, then in that one place where there is darkness, तो उस स्थान पर अंधकार हो जाता है। इंस्टेड ऑफ लाइट, प्रकाश के बजाय। It is only when all the candles burn, यदि सभी मोमबत्तियां एक साथ जलें, ब्राइटली, That it the whole house will be full of light. देखिए, कह रहा है कि एक घर पूरी तरह से प्रकाशमय तभी होगा जब पूरी मोमबत्तियाँ एक साथ जलेंगी। अगला पैरा देखिए दोस्तों। ईच ऑफ़ अस, हम में से प्रत्येक लोग, प्रत्येक लोगों को therefore has the responsibility of being of good citizens. कह रहा है ना कि हम में से सबकी रिस्पॉन्सिबिलिटी यह ज़िम्मेदारी बनती है कि देखिए हम में से प्रत्येक की यह ज़िम्मेदारी बनती है कि हम हम एक अच्छे नागरिक बने। हमारी अच्छी यह क्या हमारा यह जो हमारी ज़िम्मेदारी है कि हम एक अच्छे नागरिक बने। We must see that our particular link, हमें यह देखना चाहिए कि पर्टिकुलर लिंक कोई खास कड़ी in the chain is not a weak one, हमारे कर, हमारे जंजीर की कोई खास कड़ी कमज़ोर तो नहीं है। When the Olympic game were held in London in 1984, 80, 48, कह रहा कि व्हेन द ओलंपिक गेम्स, कह रहा है कि जब उन्नीस सौ अड़तालीस में लंदन में ओलंपिक खेल आयोजित किए गए थे, a flame was carried to London from Greece, तब ग्रीस से लंदन तक एक मशाल ले आई गई थी। Where the Olympic Games used to be held in time long age, उस समय देखिए उस समय वह ओलंपिक खेल बहुत ही लंबे समय तक खेला गया था या आयोजित था वहाँ पर। देखिए वेयर द ओलंपिक गेम्स, जहाँ पर ओलंपिक खेल खेले जाते थे। This flame was carried by a long rally of runners light across Europe, वह मशाल धावकों धावकों के द्वारा यूरोप से ले आई गई थी। आगे देखिए, each runner carrying a light torch, प्रत्येक धावक एक जलती हुई मशाल को लेकर दौड़ता था। Ran for a certain distance, distance में दूरी, distance till he came to the place. देखिए वह धावक जलती हुई मशाल को लेकर के उस स्थान तक जाता था दौड़ते हुए। Where a fresh runner was waiting for him, जहाँ पर एक नया धावक उसकी प्रतीक्षा कर रहा होता था। The new runner then light his torch from the one, वह धावक, वह नया धावक अपनी मशाल को उसकी मशाल से जला लेता था। That he been carried to him, जो उसके पास ले आई जाती थी। As soon as he had done this, he set out to turn run with his lighted torch to where. ऐसा करते हुए वह अपनी जलती हुई मशाल को लेकर के उस स्थान तक जाता था where the next runner was waiting, जहाँ पर एक नया धावक उसकी प्रतीक्षा कर रहा होता था। He had a fresh torch, उसके पास भी एक नई मशाल होती थी। Which he in his turn light from the one brought to him, उसकी बारी आने पर वह अपनी मशाल को जला लेता था। And so from runner to runner the flame was carried Till it reached London और इस प्रकार एक धावक से दूसरे धावक के द्वारा वह मशाल लंदन तक ले आई गई। From the last torch was light the fire which burn burned all the time देखिए, मशाल से जलाया गया the game were going on और वह मशाल तब तक जलती रही जब तक पूरा ओलंपिक का खेल खेला गया। देखिए ईच वन ऑफ़ अस हम में से प्रत्येक एज वी लिव स्कूल जब हम स्कूल को छोड़ते हैं as a flame to carry तब हमें एक मसाल मिलती है, ज्ञान रूपी मसाल मिलती है which we have to pass on the others जो हमें दूसरों तक पहुंचानी होती है। We have been giving given knowledge and skill जो हमें ज्ञान और कुशलता रहती है जिसमें these we pass on by using them in the serve of our country जिसका प्रयोग हमें अपने देश की सेवा करने के लिए करना चाहिए। If we do not use them यदि हम उसका प्रयोग नहीं करते हैं इट मीन्स इसका मतलब यह दैट कि we are letting the flame go out हम उस मसाल को बुझा रहे हैं and none of us wants to do that और हम में से कोई भी ऐसा नहीं करना चाहेगा। बट इफ़ और हमें अब बाद में यह भी जानना चाहिए and we how to hold it as we run अब हमें उस।